महराशु के इतिहास में सालों से चली आ रही ग्यानिश्वर पाल्की की परंपरा राजु के आध्यात्मिक महत्व को अधिक बढ़ा देती है लेकिन आरंदी में उवेवारकरी बनाम पुलिस के घमसान ने राजु की राजनिती को अधिक तेस कर दिया है महराशु का महत्वपून आध्यात्मिक केंद्र संद्ग्यानिश्वर महराशु का समाधिस्तल आरंदी जहां पाल्की प्रास्थान के समय गटी गटना कही ना कही विवस्ता पर प्रश्णिशिन निर्मान कती है पाल्की प्रस्थान के पूर्ववारकरी और पुलिस के बीच वे अलफाजी घमस्तान की कारण अभिया मुद्दा राज की राजनीती में चर्चा का विशय बना हुआ है उसे बीच भाजपा प्रदेश दिश चंद्रशेकर बावनकुरे ने पत्रकारों से बात करते समय इस मुद्दे पर स्वश्टी करन दिया है जहां उन्होंने अपील की कि आडंधी के मुद्दे को लेकर राजनीती ना करे साथ ही साथ उद्दफ ठाकरे और विपक्ष पर तंसकस्ते वे उन्होंने कहा कि उद्दफ ठाकरे के कारेकाल में भी कई घटनाएं घटी तो इस मुद्दे पर विपक्ष राजनीती ना करे तो बहतर है मानानिया महराष के ग्रह मंत्री देवेंद्र जी ने कल पश्ठर उपसे महराष के सारे पॉलिटिकल पार्टीज को आववान किया कि इसकी राजनीति ना करे और जो घटना हुई है उस घटना को लेकर भी उन्होंने सच्चा ही मिडिया के सामने और जनता के सामने रखी है तो मुझे लगता है कि इसमें और कोई नई बात कहने के आवशकता नहीं है विपक्ष इस विशेय पर राजनीती ना करे पिछले बार भी उद्द्व जी के समय मुख्यमंत्री जब वो थे भहेंकर घटना इसी स्पाट को हुई थी और ये स्पाट को लेकर ये पुझ निर्ने सब मिल के लिए गए थे वो इसाब से सरकार ने कारवाई की पुलिस के उपर उल्टा वहाँ पर कुछ हुआ है लेकिन चलो वारकरी संपरदाय वारकरी जनता जो है वो मतोपुर्न है भगवान उठर रखमई दर्शन नेने हो जा रहे है तो मुझे लगता है कि ऐसे घटना में सबने एक साथ आकर महाराश की जो परंपरा है उसको बरकरा रखना चाहिए नबी सीन नीज के लिए जितकवर के साथ अभिशेक पांसी की रिपोर्ट